हालो दोस्त रेलवे लाइप यूटूब चैनल पे आपका स्वागत है हालो दोस्त एक बहुत बड़ा सवाल लोगों का है हमारा नहीं आरारबी एलपी वेकेंसी के सारा सीट फूल हो गया है भुनेसवर, चंडिगड और मंगलोर भुनेसवर में 2222 लोगों का नाम आ चुका है चे पोस्त खाली है आपका चंडिगड में 1308 का आ चुका है और अगर कहें आपका लास्ट जो बंगलोर की पैनल आई थी उसमें 1681 वेकेंसी में से करीब करीब यहां भी 1617 और 506 कुछ 26 कंडिडेट जोड़े तो यहां भी 1718 20 पोस्त बच रहा है यानि पैनल में जो वेटिंग लिस्ट कंडिडेट आ गए हैं तो बाकी बच्चे हुए वेटिंग लिस्ट का क्या होगा यह सवाल लोगों ने पुछा कि क्या कंडिशन बचेगी अब कि अब वेटिंग लिस्ट किलियर होगा या नहीं होगा यह बता जीजिए मुझे अब एकजाम की तियार करनी चाहिए या हमें वेट करना चाहिए तो हम जिंदगीब करते हैं लोगों को कि अगर आप स्टूडेंट है तो कभी वेटिंग की भरोसा न करें वेटिंग ऐसा खेती है कभी फसल दे जाती है कभी इंतिजार बहुत लंबा कराती है कभ वो भी इतने सालों तक करा सकती है जिसकी कोई गरांटी नहीं है तो सबसे बस policy है कि आप अपने preparation को जारी रखें जहां possible है वहाँ अपनी try करते रहें waiting में है तो आपके पास एक list है कि सायद कभी न कभी कुछ कारण मिलेगी तो उसी कारण की बारे में बात करेंगे कि अब waiting की condition क्या बगती है तो सबसे पहले हम जानते हैं कि दो waiting होता है दो परकार से clear होता है waiting अब कहीं भी जाएंगे कोई भी competition होगा चाहिए LP हो group D हो यहाँ group C and D की बात करेंगे हम ऐसा नहीं group C में भी दो हैं JE और NTPC जिनकी basic level 5 या 6 होती है वहाँ ascale level में clear होने की chances बहुत कम हो जाती है क्योंकि वह C में maximum post है कुछ लोग अलग post में जा सकते हैं higher EPSC IS में लेकिन बहुत railway के लिए तो बहुत मुस्किल हो जाता है जहां पर यह waiting list clear होता है तो हम waiting list के बारे में जब भी बात करते हैं तो एक तो panel complete होने से पहले waiting list clear होनी चाहिए थी वह कौन-कौन से RRB में हो चुका है बंगलोर में आपका चंडीगर में और भूबने स्वर में हो चुका है यह 3 RRB में जो waiting list clear होना हो गया था इसकी भी discuss करेंगे कि इस कारण से होती है थोड़े से point में लेकिन focus रहेगा कि panel के बाद क्या complete होगी यानि waiting list दो परकार से clear होती है एक panel आने से पहले और एक panel आने के बाद में पैनल से आने से पहले clear होने का मतलब यह है कि वेकेंसी फूल नहीं हुई है और पैनल के बाद waiting list clear होने के बाद है कि वेकेंसी फूल हो गई है फिर भी अभी उमीद बच्ची हुई है तो चलिए यह सबसे इसको बोलते हैं short duration कम time में clear यह होता है आपका और यह long duration है लंबा time में clear होने वाला waiting है तो इसको भी समझेंगे तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि पैनल से पहले किस किस कारण से waiting clear होता है तो आपने देखा होगा db absent में कोई हो गया उसके post को waiting list से दिया जाता है medical fail हो गया medical absent हो गया वो भी waiting list को मिलता है उसके बाद educational qualification के कारण कोई candidate reject होता है वो भी put waiting list से भरा जाता है bimetric problem होता है वो भी bimetric कारण के reject problems या technical और भी कारण हो सकता है जिसके कारण से आपको waiting list से sit मिलती है ये नो सी problem होता है उसके लिए भी आपका waiting list होता है कई बार आपका community गलत select हो गया उसके कारण से भी होता है और भी different different छोटी छोटी कारण है जिसके कारण से आपका पैनल आने से पहले अगर ये सारी condition हो जाती है और candidate का rejection list आ जाता है तो जो candidate waiting में है उनकी नाम पैनल में आ ज सारे हमारे पास है पैनल आने के बाद भी हमारा waiting list railway में possible रहता है रास्ते बंद नहीं है ध्यान दिजेगा रास्ते बंद नहीं है लेकिन कितना सिकूर है ये आपको देखना बहुत जरूरी है कितना time लगेगा ये बहुत जरूरी है जिसलिए काते हैं इसको long time waiting list के लिए य लंबा time लग सकता है 6 महिना भी लगे साल लग सकता है जड़ साल भी लग सकता है और दो साल भी लग सकता है इभिन कई सारे केसो में हमने 4 साल भी देखा है तो ये इसरू long duration का waiting list है तो इस the waiting किस्ट में क्या-क्या होता है देगें ध्यान से दिजीगा सबसे पहले जो पैनल में नाम आगे है कंडिडेट वो ज्वाइन नहीं किया हाला कि ज्वाइनिंग माली जेगे आरार भी भुनेश्वर में दो हजार दो सो अठाइस पोस्ट है तो इतिनी लोगों के ट्रेनिंग कर नहीं करेगा या सो लोग ज्वाइन नहीं करेगा जेनरली ये दो चार पांच दस कंडिडेट ऐसे होते हैं जो ज्वाइन नहीं करते हैं पैनल में नाम आने के बाद भी उसके बाद दूसरी बात करते हैं ट्रेनिंग अपसेंट बहुत सारे ऐसे कंडिडेट आ जाते हैं ट सकता है डिफकल्टी लगे जॉब कंडिशन लगे या ओल्रेडी जॉब में है वो जॉब और इस जॉब में कंपेर करके अपना डिसीजन ले लेते हैं तो ये भी एक कारण है एक ही एकाद दो लोग अगर माले बाइस सो लोग हैं तो दो चार पांच दस ऐसे भी कंडिडेट म लोग को हो गई लेकिन कोई ऐसा अरार भी है जिसमें बहुत सारे पोस्ट और खाली हो गए तो आपको सप्लिमेंटरी या रिप्लेस्मेंट पैनल बना कर दूसरे अरार भी में भी दिया जा सकता है तो इसके लिए भी आपकी पॉस्बिलिटी एक बनी रहती है लेकिन हाला कि आप दूसरे अरार भी में जाएंगे तो आपसे 24 पूछा जाता है कि आप जाना चाहते हैं या नहीं जाना चाहते हैं ये भी एक कंडिशन है जहां से भी जोब मिलने की संभावना है और अगर ऐसा आ गया तो इसमें करीब 30, 25, 40 ऐसे बेकेंसी या 100 तक भी हो सकता है बह जाइन कर देते हैं जिसके कारण से भी एक दो चार पोस्ट खाली होते रहती है टाइम के साथ क्योंकि टाइम याद 6 महिना से लेके 4 यर तक है इसके बीच में कुछ न कुछ ऐसा घंटना है होती रहती है कुछ लोग जोब छोड़ते रहते हैं उसके बाद दिट पार्टम लिस्ट खाली होती है और उस वेटिंग लिस्ट को खाली फिलिप करने के लिए आपको वेटिंग से ही लेना पड़ता है क्योंकि जब भी जॉब में इंटरी होती है किसी को तो नीचे लेबल 19,900 से होगी ना कि बीच वाले लेबल से उसके बाद रिटार्मेंट बहुत 2020 को आपने जुआइन कर लिया और जो वेकेंसी आपकी आई थी वो 2018 में आई है जन्वरी में तो दो साल हो गए लेकिन इन्होंने एक्जम्टेट लेके चलते हैं कि 2020 तक वेकेंसी चलेगा तो 2020 तक कितने लोग रिटार होंगे इसको भी इंक्लूड कर लिया जाता है लेकिन ये वेकेंसी 2020 तक तो अभी कम्प्लीट हुआ इसके बाद 2021 तक अगला वेकेंसी नहीं आई तब तक रिटार्मेंट हो रही है वो आपका वेटिंग लिस्ट से धीरे धीरे पूरा किया जाता है और फाइनली जो कंडिशन है सबसे बड़ा डिराइब करने वाला फैक्टर है नेक्स्ट डिकूर्मेंट अगला वेकेंसी कब आएगी बहुत बड़ी चीज है वेटिंग लिस्ट के लिए रोरने के लिए जब तक अगला वेकेंसी नहीं आती है तब तक वेटिंग लिस्ट वाले कंडिडेट आरार्वी के लिए एक क्या कहते हैं गोल्ड लोन है आपने लोन लिया है लेकिन उसके जगह पे गोल्ड जमा किया है वेटिंग लिस्ट को RRB को कोई सेल्डी नहीं देना पड़ता कुछ प्रोसेस नहीं करना पड़ता लेकिन एक सेलेक्टेड कंडिडेट इनके पास हे रहते हैं कि जब तक हमारा अगला वेकेंसी नहीं होगा जहां ज के पास एक option बना हुआ है तो अभी देखें हमने 2018 में जो वेकेंसी आई है किलियर होते होते 2020 हो गई है अभी प्रोसेस सबकी ट्रेनिंग भी नहीं हुई है अभी आगे भी प्रोसेस बढ़ती रहेगी तो अगला वेकेंसी अगर मान लेते हैं कि 2020 के लास्ट तक भी आता है क क्योंकि 20 के लास्ट से पहले कोई उमीद नहीं है जैसा कि आपने देखा कि बहुत सारे पैनल भी अभी नहीं आये है और जो पैनल आये हैं उनकी ट्रेनिंग भी अस्टार्ट नहीं हुई है और उसके बाद ट्रेनिंग अस्टार्ट होगी तो ये जॉब में जाएंगे अलाकि 2000 माल लेते हैं कि 2020 की वेकेंसी पहले भी आ गई तो अभी जैसे देखें कि 2000 वेकेंसी 18 की किलियर होते हैं, 20 हो गया तो 2020 में जो वेकेंसी आएगी तो 2022 तक किलियर होगी तो क्या तब तक आप गर आप 21 भी हो जाए तब तक आपके डेड़ साल तक आपके पास वेटिंग लिस्ट में डेड़ दो साल है तो यह कंडिशन है कि जिसके कारण से कि जो आइनिंग अभी पैनल आ गया है वेक अभी भी वेट कीजिए कहीं कहीं किनारा तो जरूर मिलता है लेकिन फस्ट जैसे मैंने शुरुवात किया था वीडियो को कि अगर आपको अधर जौब मिलता है तो उसको पहले पिरफेंस दें अपनी पिरपेरेशन को तयारी रखें और वेटिंग लिस्ट को रहने दिजि झाल झाल